Vrishchik Rashi वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आज रात ठीक बारह बजे आपके घर कोई आने वाला है दोस्तों, और आपकी रातों की नींद उड़ जाएगी। आपको अपने आंखों पर यकीन नहीं होगा, इतनी बड़ी घटना अब आप सभी के जीवन में होने वाला है। दोस्तों, सच्चाई सुनकर आपकी आंखें भर आएगी। जी हां दोस्तों, कल से आप सभी के जीवन में जो घटना होने वाली है दोस्तों, आप अपनी आंखों से आंसू रोक नहीं पाओगे। कल से आप सभी के जीवन में खुशियों का तूफान आने वाला है। हर एक बात हम आप सभी को इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे, जिनके बारे में आप सभी को पता होना बहुत ज्यादा आवश्यक है। इसीलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले सर्वप्रथम जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, वीडियो को सर्वप्रथम एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आपके और आपके परिवार के ऊपर प्राप्त होगा। दोस्तों, आप सभी को हटा दें, भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है। भगवान सभी के ऊपर अपना नजर रखते हैं और भगवान एक मौका सबको देते हैं जो अपने जीवन में अच्छा कार्य करते हैं। भगवान उसके ऊपर अपना सारा जीवन लगा देता है। भले ही उसके जीवन में खुशी आने में थोड़ा सा लेट होता है, लेकिन उसके जीवन में इतना खुशियां आती है कि वह भगवान का शुक्रिया करते रहता है, भगवान का धन्यवाद करते रहता है। और दोस्तों, यह अच्छा आप सभी के जीवन में कल से आने वाला है। जी हां दोस्तों, लेकिन आपको अपने जीवन में कुछ गलती भूल कर भी नहीं करना है, जो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसलिए दोस्तों, हमने कहा है कि वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में आपके जीवन की हर एक बात है जो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ही है। और जब आप इसके बारे में जान जाएंगे तो कल से आप सभी का कोई भी इंसान रोक नहीं सकता है। यह देवी के आशीर्वाद से, यह दिव्य शक्ति का आशीर्वाद से आप सभी का जीवन काल से बिल्कुल ही स्वर्ग जैसा हो जाएगा। दोस्तों, अब सारे दुश्मन आपके पैरों पर गिरने वाले हैं और माफी की भीख मांगने वाले हैं, क्योंकि अब आपके कर्मों का फल देने के लिए यह देवता आज रात बारह बजे आपके घर में प्रवेश करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, और यह देवता आपको चार जगह पर बहुत बड़े-बड़े लाभ दिलाने वाले हैं और सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो दोस्तों, पुनः कहते हैं, वीडियो को आप अंत तक ध्यान से देखिएगा। और यदि आप अभी तक चैनल पर नए आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सर्वप्रथम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आप सभी के लिए रोजाना इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते हैं। और इसके बदले में हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, बस आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं और हमारे परिवार का हिस्सा बन जाए और हमें सेवा करने का मौका प्रदान करें। इतना सा हमारा आपसे विनती है। हमारी भावनाओं को समझकर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।
प्यारे दोस्तों, इनके आने से आपके ही घर के नाम की चर्चाएं होंगे, आपका ही घर का सब लोग बात करने वाला है। जी हां, इनके आने से व्यक्ति यह कौन है जो आने वाला है आज रात 12 बजे के अंदर। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो को वे कौन नजरअंदाज मत करिए, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए अत्यंत ही खास है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, इन इनके आने से आपके घर परिवार की चर्चाएं होने लग। प्यारे दोस्तों, यह जो समय है इसमें आपको इस व्यक्ति से अब आपको डरने की जरूरत है या आपको निश्चिंत रहने की जरूरत है, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, तो आपको जानकारी के लिए बता दें कि इनके आने से किन्हीं दो लोगों को डरना चाहिए और कौन से दो लोगों का लाभ होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसी संभावना है कि ऐसी दो लोगों का जिन्होंने यह गलती की है उसके लिए इनका आना मुसीबत खड़ी कर सकता है, लेकिन और वहीं कुछ लोगों ने यदि यह गलतियां नहीं की हैं कि उनके लिए का आना बहुत ही शुभ है, तो वह कौन से दो लोग हैं जिनका इनसे लाभ और हानि दोनों छुपा हुआ है। प्यारे दोस्तों के बारे में बहुत ही विस्तार से बताएंगे, क्योंकि प्यारे दोस्तों इनका आना कुछ लोगों के लिए सिर दर्द बन सकता है, वहीं इनके आने से कुछ लोगों के लिए तो खुशियां ही खुश खुशियां आने वाली हैं। प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसा जो घटित होने वाला है प्यारे दोस्तों, अब इनके आने चाहे आपका लाभ या हानि हो आपके अड़ोस पड़ोस में, तो आपके लिए बातें तो होनी ही है। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि घर परिवार के आसपास के सभी लोगों की नजर आपके परिवार के ऊपर ही बनी ही रहती है, जबकि आप किसी से उतना खास मतलब भी नहीं रखते, फिर भी लोग आपके परिवार के आपके घर के पीछे ही पड़े रहते हैं। उन्हें आपके घर परिवार की सभी गतिविधि जीव को जानने की बहुत ही ज्यादा खलबली मची रहती है। तो ऐसे में प्यारे दोस्तों, इनके आने से अब वे लोग भी देखते रह जाएंगे। कुछ लोगों का तो इनके आने से बेइज्जती भी हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों को के लिए इनका आना सम्मान को और बढ़ा सकता है। तो प्यारे दोस्तों, कौन है वे खुशनसीब के आने से जीवन में खुशियां आ जाएंगी और कौन है वे बदनसीब जिनके आने स्वयं का जीवन पूरी तरह से तनाव में चला जाएगा। प्यारे दोस्तों, दो ऐसे व्यक्ति हैं जिनके लिए यह का आना खास है और ऐसे व्यक्ति हैं जिनका आना इनके लिए सिर दर्द है। तो प्यारे दोस्तों, वह कौन है, आप में से कौन है वे लोग जो खुश होने वाले हैं और कौन है वे लोग जो दुखी होने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, यह व्यक्ति देखा जाए तो आपको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। जी हां, आज से बस अपनी कुछ ऐसी बातें हैं जो कहना चाहता दोस्त, लेकिन इनके आने से आपको सिर दर्द हो जाएगा, आपको परेशानियां होने लगेंगी, आपको ऐसा एहसास हो होगा कि इनके आने से आपका नाम खराब हो रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, वह कौन है जो आने वाला है प्यारे दोस्तों, और वही वह कौन है जिनके आने से का जीवन खुशहाली में बदल जाएगा। आप कुछ समय के लिए अपने दुखों को भी भूल जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यह जो आने वाले हैं वे रात 12 बजे के अंदर आ सकते हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। तो वे कौन है, आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप भी देवों के देव महादेव और राधा रानी के सच्चे भक्त हैं, इस वीडियो को प्यारा से लाइक जरूर करें। साथ ही आप अपने सच्चे मन से भावना के साथ कमेंट बॉक्स में जय हो मोहन देव, राधा रानी की जय हो। प्यारे दोस्तों जरूर लिखिए। महान महादेव और राधा रानी की कृपा सदा ही आपके ऊपर बनी रहे कि आप जो भी चाहेंगे आपको इन्हें 24 शेयर करके अंदर अवश्य ही इनसे जुड़ी हुई खुशियां प्राप्त होंगे। तो ऐसे में आप जरूर लिखें। तो प्यारे दोस्तों, आइए हम जानते हैं कि आज रात 12 बजे तक कौन है जो आपके पास आने वाला है और किस तरह से चारों तरफ आपके घर की चर्चा होने वाली है। प्यारे दोस्तों, हमारे जीवन में जब कुछ अच्छा होता है तब भी आस पड़ोस के लोग बहुत सारी बातें करते हैं और जब बुरा होता है तो प्यारे दोस्तों और भी ज्यादा बातें करते हैं। जब भी आप घर से बाहर निकलते हैं तो बस उसी बातों पर चर्चा कर ही रहते हैं, यानी कि वे लोग मजे लेते हैं, हैं? तो ऐसे में प्यारे दोस्तों, या दो कौन है यह व्यक्ति जिनके लिए नेका आना बहुत ही खुशहाली होगा और किसके लिए दुख से भरा हो सकता है। उनका आना तो पहले हम जानते हैं, जिनके लिए यह दुख से भरा हो सकता है, इनका आना किनके लिए ने का आना परेशानी खड़ी कर सकता है, इनके आने से कि इनका नाम खराब हो सकता है। तो देखिए प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि यह आने वाला है, यह आपका नुकसान नहीं कर सकता, लेकिन इनकी विकृत जरूरत फंसी है। जैसे कि हो सकता है आपने किसी से कर्ज लिया हो और आप उनका पैसा नहीं चुका रहे हो, आप उनसे बातचीत भी करना बंद कर दिया हो, ऐसे में यह मजबूरन आपके घर पर आ सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, इसलिए इस बात का आपको अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो प्यारे दोस्तों में आपका ही नुकसान हो। प्यारे दोस्तों, यदि आप किसी का कोई वस्तु लिए हैं या वाहन लिए हैं या किसी भी तरह का कुछ भी आपके पास यदि दूसरों की कोई चीज है, उसके मामलों में कोई आपके घर पर परिवार पर आ सकता है, आपके घर के दरवाजे पर खड़ा हो सकता है और यह आ सकता है रात 12 बजे के अंदर ही। जी हां प्यारे दोस्तों, इनके आने से आप काफी भयभीत हो सकते हैं, आपका मन परेशान हो सकता है। प्यारे दोस्तों, यदि जिन लोगों ने दूसरे का कोई भी छीन लिया है उन्हें डरने की जरूरत है, लेकिन अब जो जीवन में खुशियां आएंगी इसके आने से यह कौन है तो आपको बता दें, या जो होने वाला है या आपका कोई बहुत खास मित्र हो सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, ऐसा खास मित्र होगा जिसे आप जेल की हर एक बात तो वह बता पाते हैं, या आपके घर पर अचानक किसी अतिथि का आगमन हो सकता है जो आपके जीवन में कुछ पल के लिए खुशियां लेकर कराएंगे। प्यारे दोस्तों, हो सके यदि आपके घर परिवार का कोई भी सदस्य घर से दूर जाकर पढ़ाई करता है या नौकरी करता है तो वे अब अपने घर परिवार में वापस आ सकता है, जिसके चलते घर परिवार का माहौल बहुत ही ज्यादा खुशनुमा हो जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, यह थी कुछ ऐसी बात जिनके आने से कुछ लोग ऐसे हैं जो खुश हो जाएंगे, लेकिन कुछ लोग हैं जो दुखी हो जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, जिन लोगों ने किसी का भी कोई संभाल लिया है उनके लिए मुसीबत खड़ी करेगा ये जो आने वाला है, लेकिन वही जो किसी ना किसी का कुछ भी नहीं लिया, तो ऐसे में आपके घर किसी अतिथि का आगमन होने वाला है, जिसके चलते आप पहुंची खुश नजर आएंगे। प्यारे दोस्तों, अब बता दें आपको कि आज रात 12 बजे से आपके जीवन में क्या-क्या खास होने वाला है। जैसे कि पारिवारिक जीवन में प्रेम जीवन में प्यारे दोस्तों बेरोजगार हैं तो आपके लिए वही नौकरी के लिए कोई दतिया को बढ़िया ऑफर दे सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, इस व्यक्ति के आने से आपको पूछना कुछ लाभ होगा, ऐसे होगा या फिर यूं कहे कोई ऐसा लगती हो आज आपके लाभ का कारण बनेगा। आपके कोई ना कोई खुशी खुशी अन्य व्यक्ति के द्वारा मिलने वाली। इस दौरान यदि कोई मानसिक समस्याएं आपको परेशान कर रहे हैं तो आप आपकी समस्याएं अब समाप्त हो सकती हैं। प्यारे दोस्तों, वैवाहिक जीवन में यदि कोई तनाव चल रहा है, वह तनाव अंजलि समाप्त हो सकता है। मानसिक समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। आप अपने विचारों को ऑकलैंड वैचारिक मतभेद करने के बजाय आप इस चिंता से बैठकर अपने जीवन साथी से बातचीत करें। प्यारे दोस्तों, ध्यान रखें कि आप अपने विचारों को एक दूसरे क्यों पर ना थोपे, बल्कि दूसरों के विचारों को तारीफ करें और इच्छा का खास ध्यान रखें। अपने वैवाहिक जीवन में प्यारे दोस्तों वाला रवैया अपने वैवाहिक जीवन में अपनाएं और अपने जीवन साथी का दिल जीत पाएंगे। इससे आप अपने और अपने जीवन साथी के मन के जो बातें हैं वे एक दूसरे से साझा खुलकर कर पाएंगे। आप अपने जीवन साथी के प्रति अपना आकर्षण बढ़ाकर रखें, क्योंकि आपका जीवन साथी आपसे कुछ रुष्ट हो सकता है। प्यारे दोस्तों, आप अपना समय बिताने के लिए किसी रेस्टोरेंट में जाएं, यह किसी पार्क में घूमने फिरने अवश्य जाएं। इससे वैवाहिक जीवन में खुशियां बनी रहेंगी। प्यारे दोस्तों, ये कहना है जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में लड़ाई झगड़े हो ही रहे हैं तो ऐसे में आप प्यार से बैठकर उसे सुलझाने की कोशिश करें। जी हां प्यारे दोस्तों, ध्यान रखें कि आप अपने परिवार के ही किसी सदस्य को में दखलंदाजी ना करने दें, क्योंकि इससे आप ढोलक विज और कड़वाहट बढ़ने की आशंका है। वहीं प्यारे दोस्तों, बात की जाए प्रेम जीवन में जी रहे जातकों की, तो यदि आप अपने लव पार्टनर से काफी दिनों से कुछ कहना चाहते हैं तो आप उनसे खुलकर स्पष्ट हैं। प्यारे दोस्तों, या जो समय ने पहले से रिश्ते और वे आपके मजबूत होने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आप किसी को प्रेम करते हैं तो आप अपना प्रेम का इजहार करने में अब ज्यादा देरी ना करें, नहीं तो बहुत देर हो जाएगी।
इस दौरान यदि आपके लव लाइफ में लड़ाई झगड़े चल रहे हैं तो आप किसी शुभ शुभ चिंतक या किसी अच्छे मित्र की सलाह ले सकते हैं, उनका मदद ले सकते हैं। नेटवर्क के माध्यम से आप अपने पार्टनर से बातचीत कर सकते हैं, जहां पर आप दोनों बहुत खुश नजर आएंगे। प्यारे दोस्तों, आप अपने रिश्ते को लेकर खुद को घाव काफी ज्यादा भाग्यशाली मान सकते हैं। चार, आप अपने साथी को प्रभावित करने के लिए कुछ खास करने की सोच सकते हैं। वैसे तो देखा जाए तो आपका लव पार्टनर आपकी तरफ आकर्षित है, जी हां, फिर भी आप उनकी पसंद का खास ख्याल रखते नजर आएंगे। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आप दोनों के बीच भरोसा बढ़ेगा। वहीं यदि आप काफी खुले विचारों के हैं तो हो सकता है कि आपका लव पार्टनर उतना भी खुले विचारों का ना हो, जिसके चलते आपकी कोई मजाक या कोई आपका वह बात उन्हें थोड़ा दुख दे सकता है। इस बात का ध्यान दें कि आपकी किसी भी हरकतों से उन बुरा नहीं लगना चाहिए। प्यारे दोस्तों, आपकी आपकी लव पार्टनर के प्रति जो उम्मीदें हैं वह सभी उम्मीदें आपकी पूरी होंगी। आपकी तरफ आपका लव पार्टनर का आकर्षित होगा, आपकी तारीफें करने वाला है, जिसके चलते आप और भी ज्यादा खुश हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, यह जो समय है इसमें आप अपने किसी रहस्य के बारे में अपने लव पार्टनर को बताते नजर आएंगे, जहां पर आप पर लव पार्टनर बहुत गंभीरता के साथ आपकी बातों को समझेगा। दूसरे सब मिलाकर देखें तो सभी का यह समय कुछ ना कुछ खास साबित होने ही वाला है। यह सुना है इस राशि के जातकों का सामान्य रहेगा। जी हां प्यारे दोस्तों, लेकिन ध्यान रखें कि आप बहुत अधिक उत्साहित होकर कोई भी काम करने से बचे, अन्यथा इसका नुकसान ना उठाना पड़ेगा। अचानक से आपकी आमदनी में वृद्धि होने से आपका मन प्रसन्न रहेगा, साथ ही आपका आत्मविश्वास से बढ़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस दौरान यदि आप कहीं से अचानक से कुछ धन प्राप्त करते हैं, धन आगमन होता है, तो आप अपने धन का कुछ हिस्सा शुभ कार्यों में या जरूरतमंद व्यक्ति की सहायता में खर्च करें। इससे आपको पैसों में और बढ़ोतरी होगी। भगवान की कृपा से प्रियजनों के साथ आप सामंजस्य बनाकर रखें, अन्यथा आपको परेशानी हो सकती है भाई बहनों में, और परिवार का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा। अचानक किसी रिश्तेदार के घर जाने का मौका मिल सकता है। प्यारे दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दें कि आपको किसी अतिथि के आने से सूचना मिलेगा, जिसको लेकर आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। अगर आप किसी बात से परेशान हैं, वह परेशानी भी दूर होगी। व्यापारियों को अच्छा लाभ मिलने की उम्मीद इस धार्मिक कार्यों में मन लगेगा। जी हां प्यारे दोस्तों, अचानक आप किसी शादी समारोह या अन्य सामाजिक समारोह में जा सकते हैं। कहीं से निमंत्रण प्राप्त हो सकता है। यदि समय में मिश्रित परिणाम देने वाला है, कारोबार में दिन आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा हो सकता है, लेकिन फिर भी आप अच्छा मुनाफा कमाएंगे। प्यारे दोस्तों, यह सुनना है, इसमें आप बस अपने कामों पर ध्यान लगाकर रखें, क्योंकि आप यदि आप दूसरे के कामों पर ध्यान दे देंगे तो आप ही काम बीच में अटक सकता है या आपके काम में नुकसान हो सकता है। वहीं देखा जाए तो पैतृक संपत्ति से जुड़ यह जो समय है वह आपके लिए कुछ मिला जुला रहेगा। इसी बात को लेकर आपको बहुत ही ज्यादा तनाव लेने से भी बचना होगा। जी प्यारे दोस्तों, नहीं तो बेवजह का आपके स्वास्थ्य में इस तनाव के चलते प्रभाव दिखाई देने लगे। प्यारे दोस्तों, व्यापार करने वाले लोगों का यह समय काफी लाभदायक रहने वाला है। वाणिज्य विषयों पर आपका पूरा फोकस रहेगा। यदि आप किसी महत्वपूर्ण चर्चा में शामिल हो रहे हैं, आपको उसमें अपनी बातों को लोगों के सामने अवश्य रखना होगा, नहीं तो लोग इसमें आपका कुछ स्वार्थ समझ सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आप कोई कानूनी मामलों में लंबे समय से घिरे हुए हैं, उसमें भी आपको सौदानने की आवश्यकता है। प्यारे दोस्तों, आपका यह जो समय है, इस समय आपको अपने व्यापार में हर एक मूल्यवान वस्तु का बहुत ही सौदाई से रखना होगा, क्योंकि इस दौरान कोई ऐसे ग्राहक या कोई ऐसा व्यक्ति भी आएगा जिनकी बुरी नजर उन पर होगी। व्यापार आपका बढ़िया चलेगा, लेकिन आपके पास कुछ ऐसे लाभ के अवसर आएंगे जो आपके लापरवाही के कारण वे हाथों से जा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आपके आसपास आपके व्यापार को देखकर लोग कंपटीशन करते हैं, वैसे में अब आपको आगे बढ़ने के कई सारे मौके मिलेंगे। बस आपको आलस्य नहीं दिखाना होगा। आपका व्यापार बहुत ही आगे बढ़ेगा, जिसकी वजह से आपसे तुलना करने वाले लोगों का होश उड़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, यह जो समय है, इस समय में आपको कोई भी काम अपने व्यापार से पूरा बहुत ही सोच विचार करके करना होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि यदि आप व्यापार में अपना कुछ नया करने की सोच रहे हैं, व्यापार से थोड़ा हटकर है, तो ऐसे मामलों में आप अब व्यक्ति की सलाह मशवरा जरूर करें। प्यारे दोस्तों, इस समय आपके कई सारे बिगड़े और रुके हुए काम बन जाएंगे। व्यापार में यदि आपने कुछ योजनाएं बना रखी हैं, वह योजनाएं आपकी सफल हो। प्यारे दोस्तों, नौकरी पेशा जातकों के जीवन में इस समय कुछ परेशानियां तो आएंगी, जैसे कि आपके ऊपर काम की अधिकता हो सकती है या कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, जिसके लिए आप थोड़ा सा अपने ऊपर दबाव महसूस कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, संभव है कि आपको आपके उच्च पद से सम्मानित करके दिया जाए। जी हां प्यारे दोस्तों, जिसके चलते आपकी जिम्मेदारियां भी बड़ी होंगी, आपके ऊपर का भार भी ज्यादा होगा। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आप अपने बॉस से इतने खास समय में थोड़ा सोच विचार करके ही बातें करें और अपने दफ्तर में अपने विरोधियों से, अपने शत्रुओं से भी थोड़ा आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी। प्यारे दोस्तों, यदि आप अपने नौकरी में कुछ बदलाव की सोच रहे हैं, बदलाव निश्चित होगा, लेकिन यह विचार आपके मन में किसी और ने नहीं लाया हो, तब आप जरूर बदलाव कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, जो लोग नौकरी के लिए दर दर भटक रहे थे, यानी कि जो लोग बेरोजगार हैं या फिर जिन लोगों की पुरानी नौकरी छूट गई है, तो इस समय आपको कुछ अच्छे परिणाम हासिल होंगे। प्यारे दोस्तों, यह जो समय है, इस समय में आपको बता दें कि आपका अचानक किसी ऐसे पुराने मित्र से भट मुलाकात होगा जिनको शायद अब आप भूल गए थे, लेकिन वे दोबारा से आपके सामने आएंगे और उनसे बात बहुत ही अच्छे तरीके से होंगी। प्यारे दोस्तों, यदि आप किसी यात्रा पर जाएं, यात्रा तो आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा, लेकिन आप अपनी कीमती वस्तुओं का बहुत ही सावधानी से ख्याल रखें। प्यारे दोस्तों, मोबाइल जैसे चीजों का और भी ज्यादा विशेष ध्यान रखें, जरा भी लापरवाही दिखाने से बचे। प्यारे दोस्तों, पारिवारिक जीवन की दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह समय आपके लिए खुशियों से भरा लेकर आया है। इस दौरान आपके घर में किसी खास व्यक्ति के आने से आपको बहुत ही खुशी होगी। काफी घर का महल भावुक भी रहेगा। प्यारे दोस्तों, वही आपको बता दें कि परिवार में यदि कोई महिला गर्भवती है तो उनके डिलीवरी होने की संभावना भी नजर आ रही है। घर में छोटे नन्हे मेहमान का दस्तक भी हो सकता है। प्यारे दोस्तों, अचानक आपके घर पर किसी अतिथि का भी आगमन होने की संभावना नजर आ रही है। इस समय अपने परिवार में यदि कुछ कार्य चल रहे हैं तो आप एक के बाद एक सभी महत्वपूर्ण काम को निपटाने की कोशिश करें। यदि आपके घर में किसी जातक का विवाह है तो आप उनकी तैयारी में बहुत ही जोश के साथ लगे रहेंगे। यह जो समय है, इस समय आपको अब आपके परेशानियों से से कुछ राहत मिलता हुआ नजर आएगा। या आपके घर परिवार में कोई संपत्ति से जुड़ा विवाद चल रहा है, वह विवाद जल्द ही समाप्त होगा। प्यारे दोस्तों, आप लेन देन से संबंधित मामलों पर किसी भी व्यक्ति के ऊपर अधिक भरोसा ना करें। हो सकता है वे लालच में आकर आपको धोखा दे जाएं। जो लोग सामाजिक कार्यरत है, उन लोगों को किसी संस्था से जुड़ने का मौका मिल सकता। प्यारे दोस्तों, जो लोग विदेश की यात्रा करना चाहते थे या फिर अपने शहर से कहीं दूर बढ़िया और अच्छे शहर में जाना चाहते थे, यात्रा के लिए यात्रा के युक्त बने हुए हैं, आप जा सकते। प्यारे दोस्तों, आप अब तक जिस कार्य करने में बहुत ही परेशान थे, अब उनमें आपको बढ़िया परिणाम नजर आए। जो लोग पार्ट टाइम कार्य करने की योजना बनाए हैं, जो विद्यार्थी, तो उन्हें अपने परीक्षा पर पूरा ध्यान देना होगा, उसके बाद ही आप सोचें। यह जो समय है वे आपकी उम्मीद से ज्यादा धन मिलने का कुछ संभावना नजर आ रहा है, जिसकी वजह से आपकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहे। आप लाभ के अवसर को हाथों से भी ना जाने, नहीं तो इसमें सिर्फ आपका ही नुकसान होगा। प्यारे दोस्तों, संभव है कि आपके घर परिवार के किसी व्यक्ति सेहत में कुछ गिरावट नजर आएगी, कुछ समस्या नजर आ सकती है, जिसके लिए आपको उनके स्वास्थ्य के चक्कर में कुछ भाग दौड़ भी करना पड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, अब तक तो आप शायद किसी ना किसी बात को लेकर आपका मन में कोई ना कोई समस्या है, कोई ना कोई परेशानी है, या फिर यह कहे तो कोई ना कोई चिंता है। यदि कोई भी वाद विवाद चल रहा है जिसमें जीत आपको सकती है और जीत मिलने से आप बहुत ज्यादा खुश रहेंगे। किसी सामाजिक मामलों में आपको सामंजस्य बनाए रखना है, अन्यथा परेशानी हो सकती है। वरिष्ठ सदस्यों के साथ यदि किसी भी बात को लेकर अनबन चल रही है तो आप उस अनबन को बढ़ाने की कोशिश ना करें, बल्कि उन्हें कम करने का प्रयास करें। आप वहां पर चुप्पी साध लें तो बेहतर है। आपको अपने किसी पुरानी गलती के लिए किसी से माफी मांगनी पड़ सकती है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, लेकिन ध्यान रखें कि हर समय आपको झुकना पड़े तो वैसे ऐसी गलती ना करें। जीवन साथी का पूरा जाता को मिलेगा। संतान से कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है। सायकाल के समय प्यारे दोस्तों के साथ आप कुछ व्यतीत कर सकते हैं। यह जो समय रहने वाला है आपको धार्मिक और सामाजिक कार्यों में शामिल होने का अच्छा अवसर देगा, जिससे आपकी प्रतिष्ठा चारों ओर फैले। परिवार के किसी सदस्य को लेकर आप आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं, क्योंकि उनके स्वास्थ्य में अचानक कुछ गिरावट नजर आ सकती है। आप यदि कोई भी फैसला लेने जा रहे हैं तो आप अपने बुद्धि और विवेक से कोई निर्णय लेकर लोगों को आश्चर्यचकित कर सकते हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। वह दोस्त बात की जाए नौकरी करने वाले जातकों की, नौकरी करने वाले जातकों को किसी दूसरे कंपनी से अच्छी आमदनी के साथ कोई बढ़िया ऑफर कोई व्यक्ति लेकर आ सकता है, जिसमें आपको देरी नहीं करना चाहिए, ज्यादा सोच विचार नहीं करना चाहिए। इस दौरान माता-पिता और ईश्वर की कृपा से आप किसी कीमती वस्तु की खरीदारी का सपना पूरा कर सकते हैं, जैसे कि यदि आप कोई बड़ा वाहन खरीदना चाहते हैं या अपने घर में किसी बड़े चीज की खरीदारी करना चाहते हैं, जमीन जायजा करना चाहते हैं, दुकान मकान खरीदना चाहते हैं, तो आपकी यह इच्छा बहुत ही जल्द पूरी होने की उम्मीदें हैं। कोर्ट कचहरी के मामलों में यदि आप फंसे हुए हैं, कोई मामला फंसा है तो उसमें आपको राहत मिल सकती है। आपको यदि जन्मदिन है और आपकी उम्र 18 से कम है तो आपको परिवार के किसी सदस्य से कोई उपहार स्वरूप कुछ आपके मन की इच्छा वाली उपहार मिल सकता है, गिफ्ट मिल सकता है। प्यारे दोस्तों, इस राशि के जातकों को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, क्योंकि आपको पेट संबंधी समस्याएं परेशान कर सकती हैं या कुछ पुरानी समस्याएं दोबारा से उभर कर आपको पीड़ा दे सकती हैं, इसलिए सेहत का ध्यान रखें।
अगर कोई बाहरी व्यक्ति आपके स्वास्थ्य से जुड़ा कोई सलाह देता है तो आप उनके ऊपर तुरंत विश्वास ना करें, नहीं तो इसमें आपका नुकसान हो सकता है। यदि कोई बाहरी व्यक्ति किसी काम को लेकर सलाह देता है, लाभ उनके बातों पर आंख मूंद कर भरोसा करेंगे तो घाटे में आप हो जाएंगे। कामकाज के मामले में दिन थोड़ा कमजोर नजर आ सकता है। बिजनेस करते हैं तो बड़ी लाभ शुरू होगी। और दोस्तों, इसी के साथ आप सभी को बता दें, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आज रात आपके जीवन में बड़ा चमत्कार होने वाला है। आपके जीवन में दो देवी देवता आने वाले हैं और यह आपके कर्मों का फल देने के लिए आने वाले। जैसे कि हमने आपको पहले बताया था कि आपको चार क्षेत्र में बड़ा लाभ होने वाला है, ये देवता आपको मालामाल कर देंगे। दोस्तों, यहाँ दो देवी देवता भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी हैं, जो आपके घर को स्वर्ग बनाने के लिए आ रही हैं। आज का दिन रात 12 बजे का समय आपके जीवन में अद्भुत परिवर्तन लेकर आने वाला है। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती स्वयं आपके जीवन में ऐसी कृपा करने वाले हैं जिससे चार प्रमुख क्षेत्रों में आपको जबरदस्त लाभ मिलने वाला है। आपके लिए यह रात और आने वाला दिन इतना खास होने वाला है कि आपको खुद यकीन नहीं होगा कि आपके जीवन में इतने बड़े बदलाव आ सकते हैं। आइए विस्तार से जानें कि यह चार बड़े लाभ कौन-कौन से हैं और आपको इनसे कैसे फायदा होगा। पहला लाभ लॉटरी के क्षेत्र में आपको मिलने वाला है। दोस्तों, बहुत से लोग जीवन में कभी न कभी लॉटरी जीतने का सपना देखते हैं, लेकिन भाग्य सबका साथ नहीं देता। परंतु जब भोलेनाथ और माता पार्वती की कृपा हो, तब भाग्य भी आपके कदमों में होता है। आज रात के बाद आपको ऐसा अवसर मिलने वाला है जो शायद जीवन में कभी नहीं आया होगा। आप सोचेंगे कि यह कैसे संभव है? यह पूरी तरह से आपकी श्रद्धा और विश्वास पर निर्भर करता है। भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद इस समय आपके ऊपर है, जिससे आपके द्वारा खरीदी गई लॉटरी का टिकट आपको करोड़ों का मालिक बना सकता है। जिस लॉटरी को आप अब तक सिर्फ खेल समझते थे, वही अब आपकी किस्मत बदलने वाली है। आपको इस समय अपने अंदर विश्वास को जगाना होगा और भोलेनाथ के चरणों में समर्पित होकर प्रार्थना करनी होगी। इससे न केवल आपका भाग्य बदलेगा, बल्कि यह आपको वित्तीय रूप से स्थिरता और सुरक्षा भी प्रदान करेगा। रात 12 बजे के बाद से आपकी लॉटरी का टिकट केवल कागज का टुकड़ा नहीं रहेगा, बल्कि करोड़ों की कीमत का दस्तावेज बन जाएगा। अब बात करते हैं दूसरे बड़े लाभ की, जो आपके बिजनेस के क्षेत्र में होने वाला है। अगर आप किसी व्यापार में हैं या व्यापार शुरू करने की योजना बना रहे हैं, तो भोलेनाथ और माता पार्वती का आशीर्वाद आपके व्यापार को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा। दोस्तों, आज के समय में बिजनेस में सफलता पाना इतना आसान नहीं होता। कई बार मेहनत करने के बाद भी परिणाम नहीं मिलते और लोग हताश हो जाते हैं।
लेकिन जब भगवान भोलेनाथ आपकी राह में होते हैं तो कोई भी बाधा आपको रोक नहीं सकती। 20 करोड़ रुपए का लाभ आपके व्यापार में आने वाला है। आपको ऐसा कोई बड़ा डील या अवसर मिलेगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। हो सकता है कोई पुराना क्लाइंट अचानक से आपके पास लौट आए या कोई नई साझेदारी का अवसर आपके दरवाजे पर दस्तक दे। इस समय आपको ध्यान रखना होगा कि आप अपने काम में पूरी ईमानदारी और लगन बनाए रखें, क्योंकि भोलेनाथ केवल उन्हीं लोगों को आशीर्वाद देते हैं जो कड़ी मेहनत और सच्चे मन से अपने लक्ष्यों की ओर बढ़ते हैं। तीसरा बड़ा लाभ आपको अचानक से रास्ते पर चलते हुए मिलने वाला है। यह सुनने में आपको अजीब लग सकता है, लेकिन यह सच है कि भोलेनाथ की कृपा से आपको रास्ते पर एक ऐसा बैग मिलने वाला है जो नोटों से भरा हुआ होगा। दोस्तों, यह अवसर आपके लिए किस्मत से ज्यादा एक संकेत होगा कि जब आप सही समय पर सही स्थान पर होते हैं तो भगवान भी आपकी मदद के लिए स्वयं धरती पर आते हैं। यह बैग आपको आपके रास्ते में मिल सकता है जब आप कहीं जा रहे हो, शायद किसी महत्वपूर्ण काम से। उस बैग में धन की इतनी बड़ी मात्रा होगी कि वह आपके सारे आर्थिक संकटों को खत्म कर देगा। लेकिन ध्यान रखें, इस समय आपको अपनी आंखें और दिल दोनों खुले रखने होंगे, क्योंकि कभी-कभी अवसर सामने होते हुए भी हम उन्हें पहचान नहीं पाते। भोलेनाथ की कृपा से यह अवसर आपको मिलेगा और वह बैग आपके जीवन में एक नई समृद्धि का स्रोत बनेगा। चौथा और सबसे बड़ा लाभ यह है कि भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती खुद आपके घर पर आकर रूप बदलकर आपको 10 करोड़ का खजाना सौंपने वाले हैं। यह खजाना केवल भौतिक धन तक सीमित नहीं होगा, बल्कि यह आपके जीवन में मानसिक और आध्यात्मिक समृद्धि का भी प्रतीक होगा। आपको हो सकता है कि भगवान किसी व्यक्ति के रूप में आकर इस खजाने को आपके घर में रखें। यह खजाना आपके जीवन की सबसे बड़ी समस्याओं का समाधान हो सकता है। जिस प्रकार पार्वती जी ने शिव जी के साथ मिलकर संसार को सुख और शांति दी थी, उसी प्रकार उनका आशीर्वाद आपके जीवन में खुशहाली लाएगा। आपको इस खजाने को पाने के लिए केवल एक ही चीज करनी होगी, आपको भगवान पर अटूट विश्वास और भक्ति रखनी होगी। अपने घर में पवित्रता बनाए रखें, भगवान की पूजा करें और उनके प्रति समर्पण का भाव रखें। यह खजाना केवल धन का प्रतीक नहीं है, बल्कि आपके जीवन में आनंद, शांति और समृद्धि का एक नया अध्याय खोलने वाला है। तो दोस्तों, यह चार बड़े लाभ हैं जो भोलेनाथ और माता पार्वती के आशीर्वाद से आपके जीवन में आने वाले हैं। आपको केवल अपने विश्वास और भक्ति को मजबूत करना है और देखिए कैसे भगवान स्वयं आपके जीवन में चमत्कार कर देंगे।
दोस्तों, आपके जीवन में भोलेनाथ और माता पार्वती का आशीर्वाद सदैव रहेगा, लेकिन उसके लिए आपको चार अच्छे कर्म करने होंगे। दोस्तों, जीवन में सफलता, समृद्धि और भगवान की कृपा प्राप्त करने के लिए केवल भक्ति ही नहीं बल्कि अच्छे कर्म भी आवश्यक होते हैं। भोलेनाथ और माता पार्वती जैसे देवताओं की कृपा पाने के लिए हमें अपने कर्मों को शुद्ध और सही दिशा में करना बहुत जरूरी है। भगवान शिव और माता पार्वती के प्रति समर्पण के साथ साथ कुछ ऐसे अच्छे कर्म हैं जो उनके आशीर्वाद का मार्ग खोलते हैं। यह कर्म न केवल हमें आत्मिक शांति देते हैं बल्कि जीवन के हर क्षेत्र में सकारात्मकता और उन्नति लाते हैं। आइए जानते हैं ऐसे कुछ महत्वपूर्ण अच्छे कर्म जो भगवान के लिए सबसे बड़ा उपाय माने जाते हैं। पहला सबसे बड़ा कर्म है दया और करुणा। दोस्तों, भगवान शिव करुणा के प्रतीक हैं और उनकी कृपा पाने के लिए हमें भी अपने जीवन में करुणा और दया को अपनाना चाहिए। अगर आप किसी की मदद कर सकते हैं तो अवश्य करें, चाहे वह किसी भी रूप में हो, भोजन, धन, समय या केवल सहानुभूति। दूसरों के प्रति करुणा रखना और उनकी सहायता करना भगवान को प्रसन्न करता है। आप देखेंगे कि जब आप किसी जरूरतमंद की सहायता करते हैं तो भगवान शिव और माता पार्वती का आशीर्वाद स्वतः आपके जीवन में आना शुरू हो जाता है। दया करना ही सबसे बड़ा धर्म है और इसे निभाने वाले हमेशा भगवान के प्रिय होते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण कर्म है सत्य बोलना और सत्य के मार्ग पर चलना। भगवान शिव सत्य के प्रतीक हैं और उन्हें सत्य के मार्ग पर चलने वाले लोग अत्यंत प्रिय हैं। जीवन में कई बार ऐसी परिस्थितियां आती हैं जब हमें झूठ बोलने का अवसर मिलता है, लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि सत्य हमेशा विजयी होता है। चाहे स्थिति कितनी भी कठिन क्यों ना हो, हमेशा सत्य बोलना और सही राह पर चलना भगवान को सबसे बड़ा उपाय है। अगर आप जीवन में सत्य के मार्ग पर चलते हैं तो भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा हमेशा आप पर बनी रहती है। तीसरा सबसे बड़ा कर्म है क्षमा करना। दोस्तों, जीवन में कई बार ऐसी घटनाएं घटती हैं जहां हमें किसी से नाराजगी या गुस्सा होता है, लेकिन भगवान शिव का आशीर्वाद पाने के लिए हमें अपने हृदय में क्षमा की भावना को जगह देनी होगी। शिव जी ने भी संसार को यह सिखाया है कि क्षमा करने वाला व्यक्ति ही सच्चा महान होता है। किसी से नाराज रहना या मन में वैर रखना हमारे आत्मिक उन्नति के मार्ग में बाधा उत्पन्न करता है। इसलिए अगर आपको किसी ने ठेस पहुंचाई है तो उसे क्षमा कर दें। यह क्षमा आपके हृदय को हल्का करेगी और भगवान की कृपा का द्वार खोलेगी।
चौथा कर्म है गरीबों और जरूरतमंदों की सेवा करना। भगवान शिव को भिक्षुकों और गरीबों का स्वामी कहा जाता है। जो व्यक्ति गरीबों और जरूरतमंदों की मदद करता है वह भगवान शिव के बहुत करीब होता है। आपके द्वारा की गई छोटी छोटी मददें, जैसे किसी को भोजन कराना, किसी की शिक्षा में सहायता करना या किसी के जीवन में खुशियां लाने का प्रयास करना, यह सब भगवान के आशीर्वाद के सबसे बड़े उपाय हैं। भगवान शिव ऐसे भक्तों पर अपनी कृपा बनाए रखते हैं जो निस्वार्थ भाव से दूसरों की सेवा करते हैं। पांचवा महत्वपूर्ण कर्म है प्रकृति और पर्यावरण का संरक्षण। भगवान शिव को प्रकृति के रक्षक और पर्यावरण के देवता के रूप में पूजा जाता है। हमें भी उनकी कृपा पाने के लिए पर्यावरण की रक्षा करनी चाहिए। पेड़ पौधे लगाना, जल का संरक्षण करना और पृथ्वी के संसाधनों का सही उपयोग करना, यह सब कर्म भगवान को अत्यंत प्रिय हैं। शिवजी खुद जंगलों और पर्वतों में वास करते हैं और हमें भी उनका आशीर्वाद पाने के लिए प्रकृति के प्रति अपने कर्तव्यों को निभाना चाहिए। पर्यावरण की रक्षा करना ही आज के समय में सबसे बड़ा धर्म है और जो व्यक्ति इस दिशा में काम करता है उस पर भगवान शिव की कृपा अवश्य होती है। आखिर में सबसे महत्वपूर्ण कर्म है निस्वार्थ भक्ति और समर्पण। भगवान शिव और माता पार्वती को प्रसन्न करने का सबसे सरल उपाय है सच्चे मन से उनकी भक्ति करना। भक्ति का अर्थ केवल पूजा करना नहीं है, बल्कि अपनी पूरी आत्मा को भगवान के चरणों में समर्पित करना है। जब आप अपने हर कार्य में भगवान का ध्यान करते हैं और जो भी करते हैं उसे भगवान के नाम से करते हैं, तो भगवान स्वयं आपके जीवन में चमत्कार करते हैं। निस्वार्थ भक्ति वह सबसे बड़ा कर्म है जो भगवान को सीधे प्रसन्न करता है। इन सभी अच्छे कर्मों का पालन करके आप भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का आशीर्वाद पा सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आज का यह दिव्य और चमत्कारिक जानकारी आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में।